Subscribe करें W S Cube Tech programming channel, bell icon दबाएं और हमारे किसी भी वीडियो को मिस ना करें।
Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से welcome करता हूं। आज c language को यूज करते हुए हम लोग एक और अलग टाइप के पैटर्न को बनाने वाले हैं। तो आज का जो मेरा पैटर्न है वो कुछ इस टाइप से होगा। मुझे फर्स्ट रो के अंदर सेवन नंबर्स प्रिंट करने, like one two three four five six seven. Again next जब आऊंगा तो वन टू थ्री फोर फाइव, इसी टाइप से वन टू थ्री, अगेन मुझे वन प्रिंट करना है। तो रोज जो है वो आपके पास में फोर रोज ही है, यानी one two seven, one two five, one two three और वन टाइम्स तक, ठीक है। तो यहाँ पर इसका लॉजिक क्या होगा, किस तरीके से हम लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं, वो सारी बातें हम लोग अभी करने वाले। तो देखते हैं कि इसका लॉजिक क्या है। इसका जो लॉजिक है वो बड़ा सिंपल है। हमें करना क्या है, यहाँ पर रो और कॉलम की वैल्यूज को सेट करना है। हम लोग जानते हैं, हमने पहले भी कई बार बात कर रखी है, हमेशा करते हैं, इनफैक्ट हर वीडियोज में कर रहा हूं मैं, कि जो आपके कॉलम्स होते हैं, ठीक है, जो भी आपके कॉलम्स हैं यहाँ जो प्रिंट हो रहे हैं लाइक वन two three four five six seven या फिर वन टू थ्री फोर five या फिर वन टू थ्री या वन, तो जो भी आपके कॉलम्स होते हैं वो हमेशा रो के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो या हम कह सकते हैं कि कॉलम अगर शुरू हो रहा है, सपोज वन से शुरू होता है तो वो खत्म कहाँ पे होगा, रो के अकॉर्डिंग। या फिर कह सकते हैं कि वो रो के अकॉर्डिंग शुरू होता है तो खत्म कहाँ होता है, वन या फाइव तक। तो देखिए यहाँ अगर हम लोग देखें तो शुरू कहाँ से हो रहा है, वन से, सारे के सारे वन से ही शुरू हो रहे हैं आपके कॉलम। खत्म कहाँ हो रहा है, कभी ये सेवन पे खत्म हो जाता है, कभी ये फाइव पे खत्म हो जाता है, कभी ये थ्री पे खत्म हो जाता है और इस टाइप से कभी ये वन पे खत्म हो जाता है। तो देखिए हमें करना क्या है, यहाँ पर बस ये सेट करना है one two three four five six seven, one two three four five, one two three और वन। लेकिन यहाँ पर रोज जो है अगर आप उसको ऑब्जर्व करेंगे तो पहली रो में सेवन पे खत्म होता है, नेक्स्ट फाइव पे, नेक्स्ट में थ्री पे, नेक्स्ट पे वन पे। इसका मतलब हमारी जो रो है वो सेवन फाइव थ्री और वन होगी। तो देखिए रो कहाँ से शुरू हो रहा है, सेवन से, खत्म कहाँ हो रहा है, वन पे। लेकिन यहाँ ऑब्जर्व आपको करना है कि जो रो है वो एक साथ दो दो से इंक्रीमेंट होती है, मतलब सेवन सॉरी इंक्रीमेंट क्या डिक्रीमेंट होती है। तो रो जो है आपकी सेवन है, सेवन से फाइव, फाइव से थ्री, थ्री से वन। तो row equals to row minus two मैंने यहाँ पर सेट किया है। अब कॉलम्स क्या हैं, क्योंकि हमने अभी अभी बात करी कि जो कॉलम्स हैं आपके वो कहाँ से शुरू हो रहे हैं, तो कॉलम्स जो है हर बार शुरू होता है वन से, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ कॉलम कहाँ से शुरू हो रहा है, वन से, और खत्म कहाँ पे हो रहा है, तो खत्म जो है ये आर के अकॉर्डिंग हो रहा है। अब देखिए फर्स्ट रो को छोड़ देंगे आप, ठीक है। तो उसके बाद देखिए आप साथ में यहाँ पर स्पेसेस भी देख रहे हैं, जैसे यहाँ आप दो स्पेसेस देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो आप चार स्पेसेस देख रहे हैं। यहाँ अगर आप देखेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ आपके पास सिक्स स्पेसेस आ रहे हैं। तो जो भी आपके पास स्पेसेस आ रहे हैं, ठीक है, हमको इसको सेट करना है। तो सेट कैसे करेंगे उसके लिए देखते हैं कि अगर हमारे पास यहाँ पर, जैसे मैं इससे पहले एक स्पेस को अगर काउंट करवाता हूँ प्रिंटिंग के टाइम पर, ठीक है, तो उसको हम लोग कैसे किस टाइप से डिस्कस करते हैं। तो स्पेसेस को देखना है, आपका स्पेस कहाँ से शुरू होता है।
अगर मैं स्पेस की वैल्यू फाइव करूँ, क्योंकि मुझे पहली बार तो चाहिए नहीं, ठीक है, तो सेवन से तो चाहिए ही नहीं। नेक्स्ट में आपके पास जो है वो आ, स्पेस जो है, क्योंकि मैं अगर फाइव से शुरू करता हूँ, क्योंकि रो भी मेरी फाइव से, तो मैं चाहता हूँ वहाँ एक स्पेस प्रिंट कर दे, ठीक है। तो मैं क्या कर दूंगा, फाइव से फाइव टाइम तक एक स्पेस प्रिंट कर देगा और फिर उसके बाद में आपका यहाँ पर वन प्रिंट कर देगा। इसी टाइप से नेक्स्ट में जो है वो मेरा शुरू होगा सपोज फाइव से थ्री टाइम तक, फाइव फोर थ्री ऐसे स्पेसेस प्रिंट कर देगा, वन होगा, फाइव फोर थ्री टू वन इस टाइप से प्रिंट कर देगा। तो मुझे स्पेस को सेट करना है। अगर मैं स्पेस यहाँ पर फाइव लिखता हूँ, ठीक है, तो कहाँ तक चलना है आपको इसको, आपकी रो है उसके अकॉर्डिंग। बस ये तीन चीजें आपको यहाँ पर सेट करनी है, बस ये तीन चीजें ही हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम इसके लॉजिक को डिस्कस करने के बाद इसके कोड की तरफ जाते हैं। मैं क्या करता हूँ, लिख देता हूँ hash include S T D I O dot H, header file को यहाँ मैंने इंक्लूड किया है। इसके बाद मैं क्या लिख दूंगा, इंटीजर मेन। तो यहाँ मेन फंक्शन मेरा शुरू हो चुका है। इस मेन फंक्शन के अंदर मुझे तीन वेरिएबल चाहिए, एक आर, एक सी और एक एस पी। बस तीन वेरिएबल्स की मुझे रिक्वायरमेंट है। अब मुझे क्या करना है, एक लूप चलाना है, फॉर लूप, ठीक है, रो के लिए। आप जानते हैं मुझे यहाँ पर सबसे पहले रो के लिए एक लूप चलाना पड़ेगा और उसके अंदर मुझे सारे काम करने, लाइक जो भी कॉलम्स और स्पेसेस प्रिंट करवाने। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, रो को सेट करूंगा। रो मेरी शुरू कहाँ से हो रही है, सेवन से, ठीक है। कहाँ तक चल रहे हैं हम लोग, तो मैं कह सकता हूँ कि जो आर है is greater than और इक्वल्स टू वन है, तब तक आपको चलते रहना है, ठीक है। सेवन, फाइव या आपके पास थ्री या वन, और फिर जैसे ही आपके पास वैल्यू जो है वो माइनस वन होगी तो आप यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। तो आर को क्या करना, आर माइनस इक्वल्स टू टू कर देता हूँ, यानी कि r equals to r minus two, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, आप जानते हैं, ठीक है। इसके अंदर मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे पहले प्रिंट करवाना है स्पेसेस। तो क्योंकि फर्स्ट रो में तो है नहीं, तो हम वैल्यू ऐसी सेट कर देंगे कि फर्स्ट में प्रिंट नहीं और उसके बाद से शुरू हो जाए। तो मैं लिख दूंगा S P, S P equals to five. कहाँ से शुरू करें, फाइव से आर टाइम्स तक, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा while sorry for S P equals to five, उसके बाद लिख दूंगा जो आपका एस पी है is greater than और इक्वल्स टू आर तब तक चले, और आपका एस पी जो है वो माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्या करना है, इसमें जाके आपको सिंपल सा बस एक स्पेस प्रिंट करवाना है और इसमें कुछ काम नहीं है। इसके बाद आप फिर से फॉर लूप लगाएंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर कॉलम्स प्रिंट करने हैं, तो मैं जाके लिख दूंगा फॉर सी, सी कहाँ से शुरू हो रहा है आपका वन से, ठीक है। कहाँ तक चल रहे हैं आप, आर टाइम्स तक। तो मैं लिख देता हूँ c equals to one, c is less than और इक्वल्स टू आर और साथ में सी प्लस प्लस, इस तरीके से। और इसमें क्या करना है, इसमें अपन को प्रिंट करना है। अब क्या प्रिंट करना है वो आप देख सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, इसलिए क्या लिखेंगे परसेंटेज डी डिजिट के लिए, और फिर उसके बाद आपको अपने कॉलम की वैल्यू यहाँ पर लिखनी है। इस तरीके से जो है हमने अपना काम कर लिया। One two three four five six seven print करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे न्यू लाइन लेनी है, ठीक है। तो यहाँ हम जाते हैं और जाकर के लिख देते हैं।
प्रिंट एफ और स्लैश एन, स्लैश एन से क्या होता है, न्यू लाइन आ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो हमने क्या कर लिया है, इस तरीके से हमारा पैटर्न जो है वो कंप्लीट हो चुका है। बीच के स्पेसेस हटा देता हूँ ताकि हम इस प्रोग्राम को देख सके अच्छे से पूरे। और अब जो है इस फाइल को मैं सेव करके एक बार इसको एफ इलेवन करता हूँ ताकि आप देख सकते हैं आपको वैसा ही आउटपुट मिल रहा है जैसा हम लोग चाहते थे। अब बस इसके अंदर क्या हो गया, बीच में एक एक्स्ट्रा स्पेस की हमें रिक्वायरमेंट थी, तो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, यहाँ पर जाकर के लिख दूंगा, यानी कि जो इस जगह पे मैं एक स्पेस और दबा दूंगा, ठीक है। तो आप देखेंगे अब मैं इसको जब चलाऊंगा तो इसका आउटपुट कैसा रहा, वन, ठीक है। अब इसके बाद में देखिए वन स्पेस टू, इस तरीके से हमने इसको सेट किया। अब मुझे ये यहाँ पर क्या करना है, एक चीज और मैं चाहता हूँ वन जो आपने देखा है सेकंड रो के अंदर, उसको थोड़ा सा मुझे और साइड में करना है ताकि, ताकि वो टू के नीचे सेट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, मुझे जो स्पेस की वैल्यू है इसको थोड़ा सा और सेट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर जो है इसको सेट कर लेता हूँ सपोज सिक्स के साथ या फोर के साथ, ठीक है। अब आप देखेंगे एस पी इक्वल्स टू फोर। अब आप देखेंगे ये बिल्कुल आ, इसको मुझे सिक्स करना पड़ेगा, मैं इसको सिक्स कर देता हूँ। अब आप देखेंगे इस तरीके से वो बराबर उसके नीचे आ चुका है, ठीक है। तो आपने जो है यहाँ पर एक नई चीज और देखी, एक नए टाइप का पैटर्न डिस्कस किया है। ऐसे ही हम लोग आगे जो है और अलग-अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।